Hello everyone, då आज हम डीटेल में बात करेंगे पहले वीक्रिफ्टी तो आप निफ्ले करेंगे देखेंगे निफिप्टी का क्या वीव है और फिर बात करेंगे कि आज के लिए आपके पास कौन कौन से इंपोर्टंट करेंगे के। अगर मैं weekly view की बात करूँ अगर आप इस bankruptcy के चार्ट को देखेंगे weekly time frame में तो यहाँ पे एक trend चल रहा था अप trend और कहीं न कहीं market ने उस uptrend line को break कर दिया तो अब मेरे लिए analysis के recording price action के recording uptrend change हो चुका है means अभी यह downtrend की शुरुआत है अगर आप देखने यह भी काफी important level था जो पहले lifetime हो यह high होता था अब यह भी almost break हो चुका है कि zone को भी market ने break कर दिया तो यह सभी scenario बोल रहे है कि market ने कहीं न कि अच्छा खासा breakdown दिया है और एक downtrend start होने की समभावना है अब बात करते हैं कि target क्या आएगा अगर मैं इसके बाद देखूं कि अब इस downtrend के बाद काम करेगा तो मेरे लिए जो target मैं अभी expect कर रहा हूँ that is 38,800 जो अभी के price से 1500 points नीचे है अगर कहीं market ने इस level को भी break किया तो most probably market इस level तक भी आ सकती है which is nearly around 37,700 means around 2500 points current level से तो अब यह तो होगी weekly की बात चलिए अब थोड़ा daily time frame में भी देख लेते कि कैसा price action है और क्या हमें target expected है तो लिए levels को मैं बने ही रहतने देता हूँ वन डे time frame में चलते हैं तो वन डे में अगर आपको जा दो तो इस trend line की बात हमने पहले विए तो थोड़ा सा refine ज़र लेते हैं अच्छे से बना लेते हैं तो अगर आप देखने तब बहुत ही अच्छे से market ने इस trend line को break किया और इसके बाद उसी को retest किया look at this यहां पर एक zone मरना था अगर मैं आपको draw करके भी दिखा दूँ तो यह zone था कि यहां पर यहां पर market काफी दिनों से stuck थी 7-8 दिन यहां पर रही और जब भी zone का breakout होता है तो that gives you a good momentum लेकिन upside का पहले breakout हो था अब अगर upside का breakout हो था at least trend line की वेट्थों में करने ही पड़ने थी लेकिन market ने trend line से उपर नहीं गई और बापस downtrend start कर दिया अब यह एक अच्छा खासा fall हुआ है ठीक है तो अभी के लिए अगर मैं बात करूँ उपर वाई इस साइड लेट्स पोज अगर market उपर आएगी तो आइदर इस level को retest करेगी जा फिर इस level को अगर market उपर आए तो यहां पर हमारे पास एक sell का trade बन सकता है कभी भ करता है वही टार्गेट है जो हमने weekly टाइम फ्रेम पर डिसाइड किया था हो सकता है यहां तक आजाए माइट भी लेकिन यह एक अच्छा लेवल है जो हमने टार्गेट किया था थाटी एट थाउजन सावन एटी से रहा हूं तो आज के लिए आपके पास कॉनकर से बॉट कow लो लेकिन आपका टार्गेट होगा फुटी था व्लैंवर लेवल ऑडी मार्गेट remote master or डेफिनिटली वहांसे एक माउनंस आने की एकस्प्टेशन प्れग तो अगर आप यहांसे इस अल प्लैन करेंगे तो वोटी थाज़न आपका तार्गेट होगा और 40,000 से आप स्काल्पिंग के लिए भी बाइसाइड का ट्रेड प्लाइन गर सकते हैं Most probably वहाँ से अगर अच्छा खासा बेरिश ट्रेंड हुआ फिर तो 70-80 पॉइंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर बेरिश नॉर्मल ट्रेंड रहा फिर हो सकता है more than 100 points की में भी आजाएं वहाँ से अगर कहीं 40,000 भी break होगा फिर आपको एक अच्छा खासा free fall देखने के लिए मिलेगा वो काफी दूर तक जा सकता है हो सकता है 5 minute points का हो सकता है उससे भी जादा आजाए अब बात करते है upside की कि अगर आपको upside के लिए trade लेना है let's suppose market आज bullish हुआ क्योंकि जो US market था वो Friday को काफिया तक ठीक था तो अगर market आज ठीक रही तो आप upside का अगर trade plan करेंगे तो आप इस level से ले सकते है that is nearly around 40,500 का level अगर market 40,500 से उपर जाने की कोशिश करेगी और उसे उपर sustain होगी तो please थोड़ा सा time दे दिया किजिए market को कि अगर वो sustain हो रही है उपर then it's a good trend और आपको easily यहां तक का target भी मिल सकता है 40,800 and 41,000 अगर market में कुछ अच्छा trend रहा strength हुई market में तो आप 40,500 से उपर plan कर सकते हैं कोशिच कीजिए इस zone को छोड़ी दीजिए because this will be a tough zone यहां से clear trend का analysis करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा इससे नीचे आप selling का plan कर सकते हैं इस level से उपर buying का अगर कहीं ये level मिला फिर आपको सुचने की जुरूद नहीं यहां से आप अच्छी खासी selling का plan कर सकते हैं आपको इसली काफी अच्छा profit मिल जाएगा तो चलिए बात करते हैं निफ्टी की निफ्टी में क्या चले पहले option chain देख लेते हैं तो बात करेंगे निफ्टी की अगर मैं bankruptcy की option chain की बात करूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं काफी अच्छा बिल्डब चलाए साइड पर कॉछ साइड पर एट लैक तूलायक दो अगर हैं तो पर साइड पे काफी वीक बिल्डब डप है तूलायक तूलायक वाललक ओली और यहां पर वाइंडिंग चल रही है 40000 9 अबस में उन्पों लग रहाए के option chain bearish है तो आज जब आप trade करेंगे न तो current trend को देखके ही trade केजिए बाकि आगे budget आ रहा है तो chances are high के options के premium might be और भी महगे हो जाए इससे ज़्यादा तो आप उसके recording plan कर सकते हैं option buyers प्लीज सोड़ा सा दूर रहें अभी के लिए हाँ budget वाले दिन आप सकते हैं option selling के लिए लेकिन अभी option selling सोचना तो आपके लिए थोड़ा सा difficult होगा जो आपको pain दे सकता है क्योंकि अगर demand increase होगी option chain में तो option chain के premium भी increase हो जाएंगे जो काफी tough होगा आपके लिए manage करना तो चलिए बात करते हैं nifty की उसके देखते हैं अगर मैं निफ्टी की बात करूँ तो निफ्टी में भी almost काफी तक वही एक trend चलता था अगर आप यहां से draw करेंगे तो यह एक trend चलता था और कहीं न कहीं market न उसको break किया दे यहां पर एक अच्छा खासा pause आया था four weeks का around और उस four weeks के pause के बाद market ने एक नीचे का breakout दिया तो काफी अच्छा breakout लग रहा है मुझे trendline का तो अगर मैं बात करूँ अभी कौन सा next level है जो market के पास आ सकता है तो अगर मैं nifty की बात करूँ तो nifty में मुझे दिख रहा है सर्फ यही वाला level जो sport का काम करेगा which is 16,800 level तो weekly time frame के अगर मैं बात करूँ तो मुझे यही एक level दिख रहा है कि अगर market और नीचे आई तो round around 16,800 which is near around 800 points नीचे है current price है तो यहां तक भी market आने के chances है अगर यह downtrend continue रहा तो तो चलिए अब देखते हैं daily time frame में क्या चगड़ा है अगर अब one day में देखेंगे ना तो one day में भी almost वही structure है market का यहां पर market ने के zone मनाया काफी time तक और finally उस zone को break कर दिया मैं इस level को भी मार कर लेता हूँ काफी important level होगा अब यह level काफी अच्छी rejection का काम करेगा bank nifty में तो वहाना tough था क्योंकि bank nifty काफी दूर है से लेकिन इसमें might be possibility है कि आपको आज जाफिर आने वाले दिनों में अगर market उपर आई तो यहां से एक rejection का trade भी मिल जाएगा bottom side पर देख लेते हैं कोई और level तो नहीं ही है this is the most important level यह भी हो सकता है लेकिन यह उतना strong नहीं है जितना strong यह वाला level है तो चलिए अब देखते हैं 15 minute time frame में आप कहाँ पर buying और selling plan कर सकते हैं तो अगर मैं 15 minute time frame की बात करूँ तो अगर आपको एक aggressive trade लेना है तो अगर आप देखेंगे यहां पर एक trend line आ रही है और अगर market ने इस high का breakout दिया यहां से तो यहां से आप एक buy का trade plan कर सकते हैं लेकिन यह आपका target होगा means around 607 का level है 610 को होगा around 610 यह 20 इस से उपर buy करेंगे और आपका target होगा 762 तो मैं यह नहीं कहाँ रहा कि आएगा ही आएगा आपको अपने stop loss के recording अपना target decide कर लाए 1 issue 2, 1 issue 3 आपका easily आ जाएगा इस से पहले प 40 points का move है तो which is not a bad move अगर मैं बात करूं selling की तो एक तो अगर market आपको इस level के आसपास देखे यहां से आप selling का trade plan कर सकते हैं इस level से उपर stop loss hardly आपका stop loss होगा अगर मैं बात करूं तो 15 points को premiums मेंगे तो 15 points का stop loss हो सकते हैं आपका 10 to 15 points का और आपका target easily more than 45 points हो जाएगा और अगर आपको sell plan करना है तो आप इस low से नीचे भी sell plan कर सकते हैं प्लीज 5 minutes से उपर sell plan मत करना that will be a tough task for you तो यहां इस area को थोड़ा avoid कीजी अगर market ने इस low को break किया तो भी आप sell plan कर सकते हैं जा फिर इस level के आसपा sell plan कर सकते हैं यहां से भी एक अच्छी move आएगी और यह यहां से भी टोटी moves अगर आपको scalping कर गया है that is a different part अगर आपको एक अच्छी move capture कर गया है तो these are the important level यहां से यहां से यहां से यहां से यहां से यहां से these three things will give you a good money today तो चलिए बात करते हैं option chain की तो अगर मैं option chain की बात करूं तो कहीं ना कहीं निफ्टी की options वहीं same scenario clearly bearish है 17 lakh, 19 lakh, 28 lakh और इस side कोई खास build up नहीं है तो लेकिन फिर भी जब मैं आज trade करूंगा तो current moment recording देखूंगा कि क्या price action है और क्या option chain के area दोनों के correlation के साथ अगर आप trade plan करेंगे तो कहीं ना यह आपकी winning probability जादा हो जाएगी मेरी वीडियो खतम होगी लेकिन आपसे एक चीज़ पुछ नहीं थे कि क्या आपको stock analysis भी चाहिए अगर आप comment box में हमें बता देगे कि आपको stock analysis भी चाहिए अच्छे खासे comments आएंगे तो हम आने वाले कुछ दिनों में stock analysis भी start कर देगा और regularly videos upload करेंगे तो अब इक माइब बता दीजिए थैके सो मच and have a nice day